Hey guys welcome back to the channel. Hope करता हूँ कि आप लोग hey guys welcome back to the channel. Hope करता हूँ कि आप लोग काफ़ी ज़्यादा अच्छे होंगे। सो गाइस जैसे कि कल टाटा मोटर्स ने अपने लाइनअप के अंदर न्यू Red dark editions को लॉन्च कर दिया है with the Tata Harrier, Tata Safari and Tata Nexon. So आज इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि Tata Harrier के Red dark edition के brochure details और किस वेरिएंट के अंदर आपको क्या चीज़ें देखने के लिए मिल जाएंगी, कौन सा फीचर है, वो मैं आज आपको इस वीडियो के अंदर इन डेप्थ बताने वाला हूं। एक एक फीचर एक्सप्लेन करूंगा। सो इस वीडियो को जरूर लाइक कर दें, साथ ही चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर ले ताकि ऐसी जो इन्फॉर्मेशन है वो आप लोगों से मिस ना हो। सो गाइस फटाफट से स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। सो सबसे पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि Tata Harrier के अंदर ना आपको जो Red dark edition है वहां पर आपको जो सेम डार्क एडिशन के अंदर जो कलर आता था ना ब्लैक कलर, वही सेम आपको यहाँ पर मिलने वाला है, जो कि ओबेरॉन ब्लैक कलर है, जो कि डार्क एडिशंस के अंदर मिलता था। अब Tata Harrier के अंदर आपको ना दो वेरिएंट्स देखने के लिए मिल जाएंगे Red dark edition के अंदर, जो है XZ प्लस और XZ ए प्लस ऑप्शनल। अब यहाँ पर ना आपको जो मेन चेंज है ना वो मैं आप लोगों को छोटा सा ब्रीफ कर दूं कि जो XZ प्लस और XZ ए प्लस है ना, ये एक वेरिएंट है और इससे ऊपर जो है XZ ए प्लस ऑप्शनल। बस वहां पर ना आपको जो अडास फीचर्स है ना वो एक्स्ट्रा मिल जाते हैं, बाकी जो सेम फीचर हमें XZ प्लस और XZ ए प्लस के अंदर मिल रहे हैं ना वही सेम हमें मिल जाएंगे। बस अडास का जो फर्क है ना वो हमें ऑप्शनल वेरिएंट के अंदर मिल जाता है। सो अब बात करते हैं सबसे पहले इसके इंजन के बारे में। तो आपको इसके अंदर जो इंजन मिलने वाला है ना वो क्रायोटेक 2.0 लीटर का B S six phase two turbocharge engine मिलेगा, जो प्रोड्यूस करता है 170 पी एस और 350 एन एम का टॉर्क। सिक्स स्पीड आपको ऑटोमेटिक और सिक्स स्पीड मैनुअल मिल जाएगा। और अभी जो Harrier और safari है ना ये सिर्फ आपको डीजल के साथ अवेलेबल मिल रही है, क्योंकि ये सेम ही इंजन यहाँ पर अवेलेबल मिल जाता है। फाइव सीटर ऑप्शन के साथ अवेलेबल मिलती है। बूट स्पेस मिलता है 425 लीटर का, और अगर आप जो थर्ड रो उसको फोल्ड कर देते हैं तो 810 लीटर का जो बूट स्पेस है ना वो आपको अवेलेबल मिल जाता है। सबसे पहले बात करते हैं मेजर हाईलाइट की, आपको जो Red dark edition है इसके अंदर आपको क्या क्या मिल जाता है। सबसे पहले तो जो अंदर की तो थीम है ना इंटीरियर की, वहां पर आपको जो कार्नेलियन रेड इंटीरियर थीम है ना वो आपको यहाँ पर मिल जाती है, जो कि आपको इसके सीट्स के ऊपर, फ्रंट डैशबोर्ड के ऊपर कहीं कहीं पर, और साथ ही जो डोर हैंडल्स है ना वहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाएंगी। और पर्सनली आपको बताऊं, जब मैंने इसको ऑटो एक्सपो के अंदर देखा था तो बहुत ज़्यादा ये प्रीमियम लगती है। साथ ही बात की जाए अगर इसके एक्सटीरियर की ना, तो एक्सटीरियर के अंदर आपको कहीं कहीं पर जो रेड इंसर्ट्स है ना वो यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएंगे। साथ ही अगर बात की जाए इसके, तो यहाँ पर आपको 18 इंचेस के जो ब्लैक स्टोन अलॉयज हैं वो यहाँ पर अवेलेबल मिल जाएंगे। साथ ही स्टील ब्लैक फिनिश जो डैशबोर्ड है वो यहाँ पर अवेलेबल मिल जाएगा। डार्क की आपको बैजिंग काफ़ी जगह पर देखने के लिए मिल जाएगी, इसके एक्सटीरियर पे भी, इंटीरियर पर भी। और अडास फीचर्स इसके अंदर अब आ चुके हैं, एडवांस ड्राइवर असिस्टेंस सिस्टम, जो कि सिर्फ आपको ऑप्शनल वेरिएंट के साथ अवेलेबल मिलेगा। अब यहाँ पर आपको जो जो इसकी टच स्क्रीन थी जो 8 इंचेस की थी, अब वो 10 इंचेस की हो चुकी है, जो कि Harman touch screen infotainment system यहाँ पर मिल जाती है। साथ ही आपको इसके अंदर 200 प्लस वॉइस कमांड्स मिल जाती हैं, 360 डिग्री कैमरा यहाँ पर अब आ चुका है, मेमोरी सीट यहाँ पर आ चुकी है और वेलकम फीचर भी इसके अंदर आ चुका है और मेमोरी फीचर के साथ ही आएगी। और यहाँ पर अब आपको जो इसका क्लस्टर मीटर था ना, जो कि सेमी डिजिटल था, अब वो फुली डिजिटल हो चुका है टीएफटी के साथ और काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग लगता है। फ्रंट जो दोनों सीट्स हैं वो आपको वेंटिलेटेड मिलेंगी, ड्राइवर साइड भी और को ड्राइवर साइड भी। अब फटाफट से बात कर लेते हैं इनके वेरिएंट्स के बारे में कि आपको क्या क्या चीज़ें अवेलेबल मिल जाती हैं। सो जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया कि दो वेरिएंट्स इसके अंदर आएंगे, एक विदाउट अडास और एक अडास के साथ में। सो सबसे पहले बात करेंगे विदाउट अडास की। तो यहाँ पर आपको जो इसकी की फीचर्स हैं वो मैं बता देता हूँ। ब्लैक एक्सटीरियर थीम तो रहेगी, साथ ही जो रेड इंसर्ट्स है ना वो आपको कहीं कहीं पर देखने के लिए मिल जाएंगे इसकी, जैसे फ्रंट ग्रिल पे, साइड पैनल्स पर, तो वो चीज़ आपको मिलेगी। इंटीरियर में मैंने आप लोगों को बता दिया कि रेड इंटीरियर थीम मिल जाएगी। लेदर सीट्स यहाँ पर आपको मिलने वाली हैं जो कि रेड कलर के अंदर होंगी और डायमंड स्टाइल के अंदर क्विल्टिंग इसकी आ, की गई है जो कि काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग लगती है। और जो डार्क की बैजिंग है ना वो पूरा आपको एनग्रेव्ड देखने के लिए मिल जाएगी और काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग लगती है इसके हेडरेस्ट के ऊपर। 18 इंचेस के डायमंड कट अलॉय व्हील्स यहाँ पर दिए गए हैं, साथ ही रेड कैलिपर्स यहाँ पर मिल जाते हैं जो कि इसको एक स्पोर्टियर लुक दे देते हैं। पेनोरामिक सनरूफ यहाँ पर आ रही है, 360 डिग्री कैमरा, साथ ही 10 इंचेस की Harman touch screen infotainment system, 9 जो है आपको JBL के स्पीकर्स मिल जाएंगे, 4 स्पीकर, 4 ट्वीटर और subwoofer with amplifier, Android Auto, Apple CarPlay over WiFi यहाँ पर दिया गया है। साथ ही 17.78 सेंटीमीटर की डिजिटल टीएफटी इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिल रहा है, IRA connected car technology मिल रही है, ventilated driver and co driver seats यहाँ पर दी गई हैं, 6 way power driver seat with memories setting और वेलकम फंक्शन जो कि मैंने आप लोगों को बता दिया वो यहाँ पर दिया गया है, 6 एयरबैग्स, आइसोफिक्स चाइल्ड सीट्स, साथ ही EPB यानी कि electronic parking brake with auto hold feature और enhanced electronic stability program with 17 functionalities दी गई हैं। और मोड्स यहाँ पर आपको मिल जाएंगे नॉर्मल, रफ और वेट, वायरलेस चार्जर और smart A type and C type charger जो है ना फ्रंट और रियर में वो दिए गए हैं, जो कि कमाल की बात है। सो ये तो बात हो गई इसकी विदाउट अडास की XZ प्लस और XZA प्लस। अब बात आती है टॉप ऑफ द लाइन की, जो कि मेन हाईलाइट है इस कार की, ADAS features. So optional variant के अंदर आपको अडास फीचर अब आ गए हैं। सो यहाँ पर जो अडास है ना सिर्फ वही ऐड होंगे जो XZ प्लस के अंदर मिल रहे हैं ना, सेम फीचर वो आपको XZA प्लस ऑप्शनल के अंदर भी मिलेंगे, बट अडास एक्स्ट्रा ऐड हो गया है। सो यहाँ पर आपको अडास के सारे फीचर्स मिल जाएंगे, autonomous emergency braking, forward collision warning, rear collision warning, rear cross traffic alert, ये सारे फीचर आपको यहाँ पर दिए गए हैं। सो गाइज ये थी कुछ डिफरेंस, आपको जो brochure detail थी वो मैंने शेयर कर दी है ताकि आप लोगों को एक आइडिया पाए कि Harrier के अंदर आपको जो 2023 है dark edition, red dark edition, उसके अंदर क्या-क्या चीज़ें मिल जाती हैं। सो गाइस होप करता हूँ कि आप लोगों को समझ आ पाया होगा कि क्या-क्या जो डिटेल्स हैं और कौन-कौन से फीचर्स हैं ना वो अब ऐड कर दिए गए हैं। साथ ही मैं आप लोगों के साथ नेक्स्ट या फिर उससे नेक्स्ट एक वीडियो के अंदर ना इसके जो अडास फीचर्स हैं ना वो एक्सप्लेन करने वाला हूँ कि आपको इसके अंदर कौन-कौन से अडास फीचर्स मिल जाते हैं और वो फीचर क्या-क्या काम करते हैं, पूरा मैं आपको एक्सप्लेनेशन उसका भी देने वाला हूँ। सो गाइस होप करता हूँ कि आपको ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। सो अगर वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी है तो वीडियो को ज़रूर लाइक कर दें, साथ ही इस वीडियो को एक शेयर ज़रूर करें ताकि ये जो इन्फॉर्मेशन है ना वो सब तक पास ऑन हो सके जो कि Tata Harrier के Red dark editions को बाय करना जा रहे हैं या फिर बाय करने के लिए सोच रहे हैं। सो गाइस वीडियो को ज़रूर लाइक करें, चैनल को आप अभी सब्सक्राइब कर दें ताकि ऐसे और अपकमिंग वीडियोस आप लोगों से मिस ना हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नए अपडेट के साथ। Till then take care, be safe and bye bye.